है गाईस आज की इस वीडियो में हम आप सभी को दिखाने वाले हैं एक 10 x 30 fit का एक शांदार डिजाइन इस वीडियो में हम इसका complete information देने वाले हैं इसका हम 3D plan create करने वाले हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सारे columns हमने यहाँ पर दिये हुए हैं कितने column हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं चलिए हम सबसे पहले column को उठाएंगे उसके बाद वाल को उठाएंगे उसके बाद door, window, ventilation और यहाँ पर सारा कुछ interior बनाकर आपको दिखाने वाले हैं तो वीडियो को लास्ट जरूर देखें चैनल को फास्टाइम विजिक करना है तो प्ली समाइए चैनल को सब्स्क्राइब के लिए क्योंकि यहाँ पर आप सभी के लिए बहुत ही शुंदर सुंदर हाउस डिजान वीडियो अप्लोड करते रहते हैं तो चलिए वीडियो को बना दिया हुआ दूसरा भी हम बनाएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं नहीं पर यहां पर देख सकते हैं कि यहां पर आपके लगने वाले हैं अगर इट कॉलम आपको आप लगा जयते हैं तो काफी ज़्यादा आपकी मजबूती यहाँ पर आने वाले है तो चलिए हम अब इसके बाद सारी walls को यहाँ पर हम उठा देते हैं तो एक एकर के walls को उठा देते हैं तो wall को हम थोड़ा height में कम ले जाएंगे ताकि column आपके नजर आ जाएं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने walls को यहाँ पर हमने बनाना start कर दिया है यहाँ पर आप देख सकते हैं सारी walls हमारी एक एक करके यहाँ पर उठ रही हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं सारी walls को हम एक एक करके उठा लेंगे उसके बाद हम आपको door, window, ventilation सारा कुछ बना कर दिखाने वाले तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने दस, 32 Archip はい में बहुत सुन्दर सा डिज़ाइन कर दिया है हमने इंटिरियर जारा कुछ डिजाइन कर दिया है कहा कहा पर क्या चिज़ हमने रखा हूँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर यहां पर हमने डोर लगाया हुए, काफी सांदार हमने यहां पर डिजाइन रखी हुई, फ्रंट से हमने कुछ इस तरह से डिजाइन की हुई है, विंडो के डिजाइन यहां पर आप देख सकते हैं, काफी खुबसूरत यहां पर डिजाइन में दी है, और यहां पर आप राइनुंग एरिया का फी उसके आगे बढ़ते हैं तो यहां पर मिलती है यहां पर उसके leverage और ऊपMusic यहांपर यहां पर दोलुए मिलती है यहां पर आप के स्कूद्र होई तो काफ़ी कोश्वल cursed यहां पर आपको ट्वालने वाली है यहाँ पर आप देख सकते हैं तो यह हमने कुछ 3D इस तरह से डिजाइन की है हमने बाकी यहाँ पर देख सकते हैं यह 1.5 फिट हमने यहाँ पर यह प्लिंथ लेवर रखा हुआ यानि कुरसी जिसे बोलते हैं तो इस प्रकार से हमारा यह 10 बाई 30 फिट में काफी खुबसूरत डिजाइन बनका रेडी हो जाता है अब चलिए हम इसके लंबाई चौडाय की बात कर लें तो सबसे पहले हम बेडरूम की बात करेंगे जो पीछे हमने बेडरूम रखा हुआ है इसका साइज जो हमने रखा हुआ है वो रखा हुआ है 9 फिट 2 इंच इंटू 12 फिट यानि यह 12 फिट रहेगी और यह 9 फिट रहेगी तो यह काफी खुबसूरत और काफी अच्छा स्पेस यहाँ पर आपको देखने को मिलता है उसके बाद बात आती है यहाँ पर ट्वालेट की हमने दिख सकते है और यह जो किछन और पारकिंग हमने दी हुई है यहाँ उपलगों काफी पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया है दो वीडियोगों को भी करें चाहनल को सब्सक्राइब करें इस इसे तरह अपनों के लिए इसी तरह के नियू लेटेस्ट हाउस डिजाइन वीडियो डालते रहते हैं वीडियो दखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद हम मिलते हैं आप सभी को एक अगली नए वीडियो के साथ तब तक के लिए चाहे हैं जय भारत